राजिन दरगुड़ा हमारे साथ हैं, उदेपुर्वाटी के विधायक हैं, मंत्री पत से उन्हें बर्खास्त किया गया, हम उनी से जानते हैं कि आखिरकार क्या वज़े रही होगी, पहले तो आप क्या कहना चाहेंगे से इतना बड़ा फैसला आपके खिलाफ क्या उम्मीद था, बिस्वास्त लोगों का कि हम वहां जाके और महिलाओं के साथ, बुजर्गों के साथ, बेरोजगरों के साथ, हम वहां जाके अच्छे फैसले करेंगे और करवाएंगे, और जब पूरे परदेश के अंदर, ऐसी ही बात, जब मन्यपुर के इस्सू को लेके, वो कोई वेल में वो लोग चले गए थे, इतना सा कहा था कि हम राजस्तान को नंबर वन में ले आए, महिला दुसकर्मों में, उत्पिडल में, तो कम से कम अपड़ी गिरेबान में जहांग ले, हमें थोड़े दिन बात में जनता के सामने जाना पड़ेगा, यह जबाब देना पड लेकिन उनका यह कहना है कि एक मंत्री, क्योंकि विपक्ष राजिंदर राठोड जी ने भी बोला कि एक मंत्री यदी कुछ बोलता है, तो पूरा सरकार बोलने के बराबर और सरकार इस वक्राइस पार्टी का स्टैंड भी मनिपूर के इशू को लेकर था कि बीजेपी को घ पांच साल चलाया है और पांच साल इनकी सरकार पूरी चल गई, आखरी सत्र का आखरी दिन था, अब विधायकों की जरूत नहीं है, अब राजनर गुटा की जरूत भी नहीं है, यह फैसले तो पहले करते हैं, सत्र चलता है, पहले हो तो पता चलता है सारी चीजू का, तो दो दो बार मुख्य मंतर जी को दो दो बार विधायक ती हैं, दो दो बार इननकी लंगड़ी सरकारी, थीन बार मुख्य मंतरी बढ एक रूंको रूल है। इन जया चले समय और उनके अंदार राम है। यहां आपा आज क criteria बने है। ही था या आपको लगता कुछ और कहानी कहीं से चल रही थी पहले से भरे पड़े थे ये पहले से भरे पड़े थे मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं राव सेखा का वन सजू सेखा वाटी के संस्ता पग राव सेखा तीन पीडिया एक साथ कट गई थी रहलावता में एक महिला के सम्मान के लिए सिर्फ एक मेरे छेतर के अंदर एक माईनोर्टी के बच्चेगा पर उनुवा था उसके लिए मैंने जान की बाज़े लगा थी थी सतर हजार लोग एकटे हो गए थे और हम हमारे छेतर के अंदर राज़लर गुड़ा के अलग राज़निती है जिस तरीके से हम राज़निती करते हैं उसमें जनता के पर पर हमारे जबाब देई है जनता हमसे डाइरेक्ट पूसती है कि तुमने क्या किया एक-एक माता, एक-एक भेन, एक-एक बेटी उनके पर हम राज़तान के सबसे बड़ी पंचायत पर बैठके जो हम फैसले और वहां बैठके हम जिस तरीके से हम चुप हो जाएं, हम बोल भी नहीं पाएं, यह क्या है तो क्या आप अपने उस बयान पर जो आज विधान सबाब में दिया, उस पर अभी कायम है के राज़स्तान में महिला आते है, चाहर नंबर वह एक है राज़स्तान सो परसेंट कायम हूँ, सो परसेंट मैं आपको सच बोलना यदि सजा सच बोलना यदि पाप है तो पाप तो आगे भी करेंगे कभी दिमाग से चला ही नहीं कभी मैं तो दिल से चलता हूं सो पर से जो मेरा दिल करता हो मैं करता हूं जो मेरी जनता कहती हूँ, पहले भी करता था, आज भी करता। आगे भी करतारूँ मैं। मुझे मंतरीची तो आपके इलाखे में आए थे जनम दिन पर बेटे की कारीकरम में भिदाए हो ने बोला कि आपके कारण ही उनकी सरकार बची है। इस तरह के कठोर फैसले की उमीद बच गई ने सरकार, अब राजदर गुड़ा क्या जरू होता है, बच गई, राजदर गईलोज साब की उमर के तेहतर साल हो गई, गारजन मने थे हमारे, मैं तुम्हारा गारजन हूँ, जब हमारे गारजन थे तब ही राजदर गुड़ा अब राजदर गुड़ा का अगला स्टेप क्या होगा, क्या बीजेपी के साथ, क्योंकि बीजेपी खुलकर आपके सपोर्ट में आई भी है, उनका कहना है कि कॉंग्रेस में अंदरूनी लोगतन थे खत्म हो गया है, बीजेपी से सुना हो नहीं लोड़ूगा, कभी बीज मुझे बीजेपी के से मले चना हो नहीं लोड़ूगा, कॉंग्रेस में ही रहेंगे, अब साथ मुझे वहां भी पता नहीं रखेंगे लेकिन मैं तो कॉंगरेस में आई गया, आप कॉंगरेसे बर रखेंगे और निकालेंगे वो तो उनका कॉर्णा है, राजदर गुड़ किदर निकाल दिया उनोंने, जिस तरीके से, क्या गलत बोला था मैंने, क्या दिविया मदेना ने नहीं कहा कि विधायक सुरक्सित नहीं है, जब एक हमारी मानली विधाय किया कहते हम सुरक्सित नहीं हैं, और जब सारे सारी घटनाएं सामने नहीं हो रही, रोज ली हो रह नहीं हो रहे क्या हम बेरोजगारों के साथ न्याय कर पाए पांच साल के पहले हम क्या राजस्तान के नोजवान को क्या जबाब दें हमारे यहां आपको बताना चाहरा हूं पिछले दो मेने के अंदर मापके पास आंकड़े दूँगा तीस लड़के सुसाइड करके मर चुक कि आशा तोटती है क्या हो रहा है कि रहला था सपक्षाण के मारे जबाब देंई है जब हम जब जब बिच में रहते आपके बिल्कुल पीच में नहीं मैं मैं तो सो परसेंट लोगों के सेवा के लिए मन तो उसको जूच किया है सो परसेंट गरीबों के सेवा बीमारों के सेवा और यह तो आप करते रहेंगे एक आखरी सवाल का जवाब चाहेंगे और पूरी इमान दरी से क्या 2020 के बास कॉंग्रेस में सब कुछ ठीक चल रहा था जैसे कॉंग्रेस कारी करता नेता उमीद कर रहे थे आप जितनी उमीदों के साथ कॉंग्रेस जॉइन की थी आप लोगों ने क्या उसी साब से सब कुछ ठीक चल रहा था हमने जोईन की थे थोड़ी पता था हमारे साथ इस तरीक है हो गए क्या कैगे दिया हमाने इत्ता एंट आगे अपड़े गिरेबान में जांकि देखे हम राजस्तान रहिंदुस्तान में महिला दुस्करमी नमबर नहीं है क्या यह हमारे लिए सरम की डूब मटने की बात नही है हमें स्भी result नहीं देना है क्या इसkas में यह कहते हैं कि हम ने मुख्यमंतरिय कहे दिया सारी rr माईला दोस्करम बलातकार के मुघद्बंदमे के ब lugन के में अर नहीं होते ती 12 करम जैसे मुघद्ब में मेरा सवाल था पॉल्टिकली क्या कॉंग्रेस में सब कुछ ठीक चल रहा है जिस तरह की बाते जिस तरह के बयान आपने भी सचिन पाइलेट के सपोर्ट में दिये थे उस लिहां से यह सवाल पूछा गया था पाइलेट साब के बारे में वह पाइलेट साहब नोजवान है पाइलेट साहब बीजेपी के खिलाप लड़े पाइलेट साहब को तो विपक्स मान लिया विपक्स तो रहा ही पाइलेट साहब को तो माना है पैदल चलना पड़ रहा है चाले हो रहे हैं धरने देने पड़ रहे हैं गदार नीच नालाएक पता लिए क्या क्या नहीं किया उनके साथ, पूरे हिंदुस्तान में सचिन पाइलेट साथ, कभी बिहार में कॉंगरिस के लिए परचार कर रहे हैं, कभी यूपी में कर रहे हैं, कभी भीमाचल में कर रहे हैं, कभी दिल्ली में, राजस्तान में घाड़ें सुनने हैं, क्या क्या नहीं सुना उनोंने, मेरे अदर पाइलेट साब जिदा पेसेंस नहीं है उतर धहरिय नहीं है में तर नहीं रख पता राज़ेंदर गुड़ा राजस्तान के पूर हुसैनिक कल्यान राजमंतरी जिने बरकास्त कर गया आज उन्होंने साफ तोर पर अपनी सफाई दी कि शायद गहलोत साब को अब उनकी कि कॉंग्रेस पार्टी अब किस तरह इस पूरे इशू पर डेमेज कंट्रोल करेगी क्योंकि राज़न गुड़ा ने साफ कर दिया कि उन्होंने विधान सभा के अंदर जो बयान दिया था महीलाओं की सुरक्षा को लेकर उस पर आज भी वे पूरी तरह से कायम है कैमरामे हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस 24